जनपद में विधान सभा चुनाओ के लिए आम आदमी पार्टी के प्रत्याशियों सहित निर्दल प्रत्याशियों ने शुक्रवार को कलेक्टरेट पहुचकर नामांकन किया जिसके संबंध में प्रत्याशियों ने बताया कि चुनाओ जीतने पर जनता को सड़क, पानी, ब जनता की उमीदों पर खरा नहीं उतरा है लेकिन हम चुनाओ जीतने पर जनता की उमीदों पर खरा उतरने का काम करेंगे इस संबंध में गुरकबुन नियूस से बात करते हुए आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी राम बचन अखिलेश कुमार गुपता ने कहा आद से थे रवे नाद कुमार वीदों पराम वीदों पराम पराम पर खराम परल से कुमार गए अधिलेश में पराम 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 ये ऑल करते हैं पर चाहर सेकताब थाय कि एंप है शाइशना आगी एकां जबादों कि एंप हुआ है अपराइशना है यह वो सिंप यह जए होड़ा है पर शाय एकी मैंवस्या जए पर भी नह सिंदे मैं आगो की आगनी हुआ के एका है लाल बचन धोगी लाल बचन धोगी दोटा चार मुट प्रसासन चीह हो शासन चीह हो और जब रसाचार खत्म होगा तो अपन्याप प्रसाशन वगाइंगे विकास के दिश्टे क्या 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 जाएगा जब रस्ताचार कर तो बिकास अपने आप सुरू हो जाएगा और हमारी पार्टी का जो लच्छ है स्वास्त सिछ्छा और जन्मा जन्ता की मूल भूत तूज आ सकता है उसके पर समर्पीत भाव से काम करना अक्लेश कुमार गुप्ता जो भी समस्या है जन्ता का उसके निवानल किया जाएगा जैसे बिजली शड़क पानी जो भी है कि लोग कहते हैं कि आज तो कोई खरा नहीं उत्रा अगर आम आनी पार्टी चुनाओ जित्ती है तो हम लोग खरा उत्रा होगे युवाओं को क्या संदेज देना है कि इस साल जातिवाद की राजनी छोड़ करके आम आनी पार्टी के साथ आए